अगर आपने नहीं देखिए तो डिस्किप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा जहांसा आप वो सारी बाते जान पाएंगे जो आज की रॉक एपिसोड में में देखने को मिली तो रॉक एपिसोड में एक सेग्मेंट आया था जो हमने देखा कि ब्रॉक लेस्टे जहां को बात करते हैं रॉक लेते हैं ब्रॉक लेस्टेज पर होता है उसको गिरा देते हैं ब्रॉक लेस्टेजर Kane के ओपर जिसके बार WWE ने अपडेट दी है इन दोने सूपस्टार के बारे में जहां उन्हें वेबसाइट पर ये मेंशन किया है कि भाई Brock Lesnar का तो हो गया है काम तमाम क्योंकि उन्हें रखा गया है मेडिकल अटेंशन में और जैसे के हमने देखा भी था रॉक एपिसोड में कि Brock Lesnar को एंबुलेंस में भरा भी गया था Kane के बारे में डेट दी है कि Kane ने मेडिकल अटेंशन को रिफ्यूस कर दिया यानि उन्हें मना कर दिया मेडिकल अटेंशन में जाने से आगे WWE ने ये भी रिपोर्ट किया है कि अभी हमें ये नहीं पता कि रॉक एपिसोड में जो इंसिडेंट हुआ है वो युनिवरसल चैंपरिशिप का जो मैच होगा रॉयल रमल में उसमें इन्वालिन तीन सूपरस्टार को किस तरह से अफेक्ट करने वाला है तो WWE ने यहाँ पर जो ये एंगल दिखाया है कि किस तरह से ब्रॉक लेशन और केन पर और ब्रॉक लेशन को यहाँ पर सबस्दा कमजोर दिखाया तो ऐसे में जब ब्रॉक लेशन रॉयल रमल में मैच जिंगे तो वो काउंटर अटेक करेंगे और पहले भी ऐसे ब्रॉक चार से की वो डॉमिनेट हुए हैं उन्हें मॉंस्टर हैंडल किया गया लेकिन उसके बाद ब्रॉक लेशन काउंटर अटेक करते हैं और वहीं अंत में बनते हैं चैंपियन इसके लवा आप लोगा ने कौने मुझ से यह भी पूचा कि क्या वहां पर वह भारी भरकम चीज और अगर आप वागई में चाहते हैं कि इतनी भारी भरकम चीजें ब्रॉक लेशनों के उपर गिरे और उनको करियर खत्म हो तो वह एक अलग बात है WWE में हमें जो यह अतरंगी कारणा में देखने को मिलते हैं यह फ्यूट को और ज़्यादा गर्माने के लिए कि आपको मैंट से हल पर इसी तरह से WWE के अपडेट्स न्यूज विमर्स और इंट्रेस्टिंग बाते जानने को मिलती रहें सू सी यू गाइज इन मैं नेक्स्ट वीडियो